तो है लोस्तो मैं वाशीश और दोस्तो आज किस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आपके इसे इंस्टॉल कर सकते हो लाइन एच वैस 17.1 जो कि एंट्र टैन पर बेच्ट कस्टम रोम है और दोस्तो आप इसे इंस्टॉल कर सकते हो अपने रैडमी नूट 7 में और स्कवरी में जाने के बाद रोम फाइल को और यसे और फायल को सेलेट करके इंस्टॉल कर देना है अब दोस्तो अब छो सकते हैं बनाइन था कईकर देख सकते हैं ऑब अगर मैं आपको इसल फ्रण के बारे मताओं तो आपको बहुत कम app देखने को मिलते हैं आपको यहाँ पर अभी ज़्यादा एपस इसले देखने को मिल रहा है क्योंकि मैं इस रोम को अभी एक हफते तक यूज कर चुका हूँ और मैंसे दोस्तों ऐसा डेली डाइवर यूज कर रहा हूँ और मुझे यहाँ पर अभी कोई भी बक्ष देखने को नहीं मिले है अभ आपको एक और बार बता दूँ दोस्तों तो सबके यूज करने का तरीका अलग होता है आपको यहाँ पर जो सारी चीजा बता रहा हूँ वो ऐसा नॉर्मल यूजर बता रहा हूँ चैसे कि आप कॉल लगाते हो या फर यूटूब में वीडियो बगएरा देखते हो तो इस रोम में आपको कोई भी दिक्कत देखने को नहीं मिलेगी यहां पर आपको फिस उनलक का उप्षन देखने को नहीं मिलता है जो कि हमें बहुत सारे अंट्रोइट रोम्स में देखने को नहीं मिलता है बागी दोस्तों यहां पर एक भूल अच्छी चीज है, यहां पर शायो में parts नाम की एक setting है, जिसमें आप vibration को अपने सापसे set कर सकते हो, नतनलब कि आपको कितना vibration feedback चाहिए है, और दोस्तों यहां पर आपको display color calibration का भी option मिलता है, जिसमें कि आप display को अपने हिसाप से set कर सकते हो कि आपको red green blue कितने amount में चाहिए तो आप यहाँ पर set कर सकते हो बाकि दोस्तों आपको यहाँ पर thermal setting और आपको यहाँ पर earphone से related भी setting देखने को मिल जाती जो कि आपको MIUI में देखने को मिलता था दोस्तों thermal setting में आप set कर सकते हो कि आपको battery efficiency कितनी चाहिए आपको performance चाहिए या फिर आपको battery usage अच्छा चाहिए वो आप इसमें set कर सकते हो view alt बहुत अच्छी तरीके से काम कर रहा है और दोस्तों मुझे इस room में अभी जो bug देखने को मिला है अगर आप उसे install कर लोगे तो फिर हो सकता है कि आपको सारे gcam अच्छी तरीके से चलते हुए मिल जाएं बाकि दोस्तों आपको यहाँ पर basic functionality देखने को मिल जाती जो कि आपको line है जो इसकी android 9 वाली room में देखने को मिलता था वो normal gasher है जो कि आपको pixel experience room में देखने को मिलते हैं बागि यहाँ पर customizations related आपको कोई भी दिक्कत देखने को नहीं मिलेगी सारे customizations यहाँ पर अच्छी तरीके से काम करते हैं यहाँ पर दोस्तों आपको February का security patch देखने को मिल जाता है और जैसे कि मैंने आपको यहाँ पर बताया है कि जो यहाँ पर gasher से Android 10 के वो आपको normal देखने को मिल जाएंगे अगर आप room को install करना चाहते है तो मैं आपको सारी link यह दिस्क्रिप्शन में देदूँगा तो ठीके दोस्तों आज की वीडियों बसे इतना ही वीडियों आपको यहाँ देखने लिए जाएंगे